Electric potential और सर्वे ट्वेंटी फिफ्थ चैप्टर और इसमें इस लेक्चर में जो हमारा रिमेनिंग पार्ट रह गया है Electric Potential का, वो हम डिस्कस करेंगे और वो है Electric Potential due to charge conductor. हमने डिस्कस की हुई है कि डिस्कस किया हुआ है कि आपके पास electric field inside the conductor zero है, outside perpendicular to the surface of the conductor होती है। तो हम पोटेंशियल के बारे में भी ये डिस्कशन करना चाहते हैं कि इनसाइड क्या होता है, आउटसाइड क्या होता है। उसके बाद आ जाएंगे मिलिकन ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट। ये इसका अपरेटस है और इसमें हम शो करेंगे कि आपके पास चार्ज कैसे क्वांटाइजेशन मिलिकन ने इसको कैलकुलेट किया था और ये एक्सपेरिमेंट कैसे सेटअप किया है। तो Millikan oil drop experiment basically आपको बताता है चार्ज क्वांटाइजेशन। लास्टली एप्लीकेशन देख लेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की। एक तो हमारे पास Van de Graaff है, आपके पास एक मेटेलिक डोम है, इसको चार्ज कैसे करना है ये देखेंगे। और प्रिंटिंग एप्लीकेशन जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक की एप्लीकेशन है, ये लास्ट में हम देखेंगे। तो स्टार्ट करेंगे हम Electric Potential due to charged conductor. Electric Potential due to charged conductor, तो अब हम इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। लास्ट चैप्टर में हमने इलेक्ट्रिक फील्ड देखी थी कि अगर आपके पास कंडक्टर है तो इलेक्ट्रिक फील्ड उसके आउटसाइड हमेशा परपेंडिकुलर होती है, चार्ज हो या ना हो, जो मर्जी हो। तो आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड कंडक्टर के ऊपर हमेशा उसके सरफेस पे परपेंडिकुलर होगी। अगर आप कंडक्टर के ऊपर चल रहे हैं तो आपको हमेशा उसकी सरफेस पे पोटेंशियल जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो परपेंडिकुलर नजर आएगी, जो कि मैंने यहाँ पे ड्रॉ की हुई है। और दूसरी प्रॉपर्टी ये थी कि electric field inside the conductor always zero, तो इनसाइड हमेशा जीरो। तीसरी प्रॉपर्टी थी कि charge on the conductor always reside on the surface, तो हमारे पास जो चार्ज होगा वो हमेशा सरफेस पर रिजाइड करेगा कंडक्टर के। चौथी प्रॉपर्टी थी कि आपके पास जहाँ पे कर्वेचर ज़्यादा होगा, मतलब जो नोकदार चीज़ें हैं, नोकदार पॉइंट ऑब्जेक्ट्स हैं कंडक्टर में, वो पॉइंट्स जहाँ पे नोकीले हैं तो उन पे इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा होती है या चार्ज डेंसिटी ज़्यादा होती है, दोनों एक ही बात है। तो ये तीन चार प्रॉपर्टीज जो इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में है। अब हम जानना चाहते हैं पोटेंशियल के बारे में कि कंडक्टर का पोटेंशियल क्या होता है। तो दो पॉइंट्स लिए हैं मैंने, एक पॉइंट ए है, दूसरा पॉइंट बी है। तो जैसे मैंने बताया कि अगर मैं कंडक्टर के सरफेस पे मूव करूं यहाँ से यहाँ तक और इसके सरफेस पे मूव करूं यहाँ पे, तो इलेक्ट्रिक फील्ड कंडक्टर की प्रॉपर्टी है कि इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा इसके परपेंडिकुलर होती है। तो ये जो मैं पाथ ट्रेवल कर रहा हूँ वो डी एस है, बेसिकली ये डी एस है।
ये है डी एस। तो डी एस और इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा परपेंडिकुलर है, आप देखें यहाँ पे आपको ज़ीरो मिलेगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड और डी एस क्योंकि 90 हैं तो डॉट प्रोडक्ट अगर दो वेक्टर के दरमियान में 90 हो, एंगल 90 हो तो डॉट प्रोडक्ट में ज़ीरो मिलता है। तो सरफेस पे अगर आप कंडक्टर पे चल रहे हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड और डी एस के दरमियान में एंगल 90 होगा, तो यहाँ पे आपको ज़ीरो मिलेगा। और जबकि हमें पता है कि पोटेंशियल का जो फार्मूला है वो ये है, वी बी पॉइंट बी से ए तक का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो लाइन इंटीग्रल है बेसिकली ए से बी तक का, E dot D S electric field D S का। और यहाँ से मैंने आपको शो किया कि इलेक्ट्रिक फील्ड और डी एस के दरमियान में एंगल 90 है, तो आपके पास हर पॉइंट पे जो ये टर्म होगी वो ज़ीरो होगी। तो दो वैल्यूज़ का difference is equal to zero होने का मतलब ये होता है कि दोनों वैल्यूज़ बराबर हैं। तो दो वैल्यूज़ का डिफरेंस यानी तभी ज़ीरो होगा जब दोनों वैल्यूज़ बराबर होंगी। तो V B is equal to V A constant and, तो यहाँ से हमें पता चलता है कि कंडक्टर का जो सरफेस होता है वो उसका पोटेंशियल कांस्टेंट होता है। आप कोई भी पॉइंट लें, आपके पास वो अगर वो कंडक्टर है जैसे आयरन है या फिर आपके पास कॉपर है, सिल्वर है, उसका सरफेस इक्वी पोटेंशियल होगा। उसके सरफेस पे कहीं पे भी मीटर लगाएं आपको आपको पोटेंशियल सेम मिलेगा। तो conductor is an conductor surface is an equipotential surface. और जैसे मैंने बताया charge always reside on the surface of conductor, तो ये प्रॉपर्टी हमने पहले भी देखी हुई थी इलेक्ट्रिक फील्ड की जब डिस्कशन की हमने। तो एक आप कंसीडर करें हमारे पास एक मेटेलिक सरफेस है और जो ये जो सरफेस है मेटेलिक हमारे पास ऑब्जेक्ट है और इसके हम पोटेंशियल जानना चाहते हैं कि अगर मैं इसके सेंटर से मूव हूँ जैसे, तो मेरा पोटेंशियल कैसे वेरी करता है। तो ये हमारा क्वेश्चन है कि मैं अगर इसके सेंटर से वेरी करूँ, इस तरफ जाऊँ, तो पोटेंशियल कैसे वेरी करता है। ठीक है, तो जैसे मैं यहाँ से वेरी करता हूँ, मूव करता हूँ, तो जैसे मैंने अब आपको बताया कि आप कंडक्टर के किसी भी पॉइंट पे मीटर लगाएं, पोटेंशियल देखें, आपको पोटेंशियल सेम मिलेगा, वही की पोटेंशियल सरफेस है। वो पोटेंशियल क्या होगा, वो पोटेंशियल आप कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ से यहाँ तक का जो इसके सरफेस तक का डिस्टेंस ले लें आप, तो उसके दरमियान में आपके पास जो पोटेंशियल आएगा वो आएगा के ई क्यू ओवर are, के ई क्यू ओवर are. तो इसके सरफेस का यहाँ का तक का पोटेंशियल होगा के ई क्यू, क्यू इसका पूरा चार्ज है और डिवाइड बाय आर, आर इसका रेडियस है।
तो अब अगर आप इसमें लें, इसके जैसे ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पे आप पोटेंशियल देखेंगे वो वो भी के ई क्यू ओवर आर है। यहाँ पे पोटेंशियल देखेंगे वो भी के क्यू के ई क्यू ओवर आर, यहाँ तक भी पोटेंशियल जैसे मूव करते जाएंगे आप, आपको के ई क्यू ओवर आर ही पोटेंशियल मिलेगा, कांस्टेंट पोटेंशियल मिलेगा, जो कि आपको ये नज़र आ रहा है ये। तो जब तक आप कंडक्टर के ऊपर हैं पोटेंशियल आपको कांस्टेंट मिलेगा, लेकिन जैसे आप इससे बाहर जाएंगे, कंडक्टर से बाहर जाएंगे, जैसे कि पॉइंट आपके पास ये है, ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, ये पॉइंट है, तो जैसे आप आगे मूव होंगे तो पोटेंशियल ड्रॉप होना शुरू हो जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे अगर यहाँ पे हूँ तो देखिए पोटेंशियल ड्रॉप होना शुरू हो जाएगा। तो कंडक्टर के बाहर से अगर आपके पास स्फेरिकली कंडक्टर है तो उसके बाहर से आपको पोटेंशियल नजर आया, बिल्कुल वही जो पॉइंट चार्ज का होता है के ई क्यू ओवर आर, जिस तरह डिस्टेंस आप बढ़ाते जाओगे, आर डिस्टेंस है इसके सेंटर से लेके एक पॉइंट तक का डिस्टेंस है, तो जैसे आप बढ़ा आर बढ़ाते जाओगे पोटेंशियल ड्रॉप होता जाएगा, लेकिन कंडक्टर के ऊपर पोटेंशियल कांस्टेंट रहेगा। अब अगर आप बात करो इलेक्ट्रिक फील्ड की, तो इलेक्ट्रिक फील्ड में जैसे हमने बताया कि पोटेंशियल हमेशा, इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा ज़ीरो होती है, तो आपको जब तक कंडक्टर के अंदर रहेंगे तो पोटेंशियल आपको ज़ीरो, इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो मिलेगी, यानी कि अगर आप कंडक्टर के अंदर हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा ज़ीरो, लेकिन जैसे ही आप इसके बाहर जाएंगे तो बिल्कुल बिहेव करेगा एज अ, अगर स्फेरिकल सिमेट्रिक कंडक्टर है जैसे ये है, वो बिल्कुल बिहेव करेगा एज अ पॉइंट चार्ज, और आप बाहर देखोगे वो ड्रॉप होगा जैसे पॉइंट चार्ज का इलेक्ट्रिक फील्ड ड्रॉप होता है, वो है के E Q over R square. तो जैसे आप बाहर जाते जाएंगे तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड उसकी कम होती चली जाएगी, के E Q over R square, inversely inversely proportional to the square. तो ये रहा हमारे पास कंडक्टर में, कंडक्टर के लिए पोटेंशियल का और इलेक्ट्रिक फील्ड का ग्राफ। और जैसे मैंने बताया, is large convex points having small radii and reach very high value at sharp points. तो ये हमारी चौथी प्रॉपर्टी थी, तो कि अगर आपके पास चार नो ये पॉइंट्स हैं जिनके कन जिनका रेडियाई जो है हमारे पास रेडियस ऑफ कर्वेचर वो ज़्यादा है, तो वो उनका रेडियस कम होगा उन पॉइंट्स पे, और वो आपके पास चार्ज डेंसिटी उसके लिए ज़्यादा होती है। तो अब हम इस केस में ये देखने लगे हैं कि हाँ उसके लिए इलेक्ट्रिक फील्ड भी ज़्यादा होती है। तो ये एक हमारे पास डिस्कशन है। तो two conducting charge radius two sphere are far apart. तो ये मेरे पास हैं दो कंडक्टिंग स्फीयर हैं, एक है ये आर वन, इसका रेडियस है ये बड़ा है, और ये are to है, इसका रेडियस छोटा है। तो दोनों को हमने कनेक्ट किया हुआ है, दोनों को कनेक्ट किया हुआ है एक वायर से, दोनों कंडक्टर हैं, दोनों को कनेक्ट किया हुआ वायर से। तो ये पूरा हमारे पास एक कंडक्टर बन गया। तो एक क्या है हमारे पास, एक वायर के एक एज पे एक बड़ा कंडक्टर है जिसका रेडियस आर वन है, वायर के दूसरे एज पे हमारे पास एक छोटा कंडक्टर है जो है are to.
तो चूँकि हमने इसको कंडक्ट कर दिया, ये एक ही कंडक्टर बन गया, तो ये इक्वी पोटेंशियल सरफेस है। तो पूरा ये हमारे पास पोटेंशियल सेम होगा, इसका भी पोटेंशियल सेम होगा, इसका भी पोटेंशियल सेम होगा। तो दोनों पे आप मीटर लगाएंगे तो पोटेंशियल डिफरेंस आपको जीरो आएगा। तो ये भी पोटेंशियल सेम, इसका भी पोटेंशियल दोनों का सेम। तो मैंने दोनों का पोटेंशियल सेम कर दिया, K E Q one over R one, तो ये इसके वजह से आपको जो पोटेंशियल मिला है, K E Q two over R square R two, तो आपको इसकी वजह से पोटेंशियल मिला है। दोनों बराबर हैं पोटेंशियल्स, तो के ई के ई से कैंसिल हो जाएगा। आप क्यू वन यहाँ पे नोमिनेटर में वहाँ जाके डिवाइड हो जाएगा, Q one over Q two, R one यहाँ पे नोमिनेटर में वहाँ जाके ऊपर आर वन are to के नोमिनेटर में आ जाएगा। तो Q one over Q two is equal to R one over R two, आपको यहाँ से रेशो मिल गई, ठीक है, रेशो मिल गई दोनों चार्जेस की। पोटेंशियल सेम है लेकिन ये चार्जेस सेम नहीं है, पोटेंशियल सेम है। तो अब अगर बात करें दोनों के इलेक्ट्रिक फील्ड की कि जस्ट आउटसाइड, इनसाइड तो हमारे पास जीरो है, उसमें तो कोई शक नहीं है कि जस्ट आउटसाइड, जस्ट आउटसाइड अगर आप बात करें इलेक्ट्रिक फील्ड की, तो जैसे कि मैंने ये पॉइंट ड्रॉ की है, तो इस पॉइंट पे हमारे पास इलेक्ट्रिक फील्ड ये होगी कि E Q one over R one square, ये रही, इससे आएगी, <clears throat> और यहाँ से के ई क्यू टू और are to square, तो यहाँ से के ई क्यू टू और आर स्क्वायर आ जाएगा। तो अब अगर आप इन दोनों को डिवाइड कर दें, के ई वन और ई टू को, ई वन ऊपर और ई टू नीचे, तो के ई के ई से कैंसिल हो जाएगा, क्यू वन और क्यू टू, अगर मैं इसको यहाँ पे शो कर दूँ आपको, तो ये बनेगा K E Q one over R one square, और दूसरी टर्म है हमारे पास ई टू की, और ई टू है K E Q two over R two square, ठीक है। तो के ई के ई से कैंसिल हो गया, क्यू वन ऊपर क्यू टू नीचे, are to denominator के नोमिनेटर में, तो ये ऊपर चला जाएगा हमारे पास, ये आ जाएगा। तो ये रहा मेरे पास रिलेशन। अब अगर मैं साथ इसके एक और रिलेशन यूज़ करूँ, वो है ये क्यू वन ओवर क्यू टू का, उसकी वैल्यू है आर वन ओवर are to, तो मैं ये वैल्यू इसकी पुट कर देता हूँ Q one Q over two की, तो ये वैल्यू है R one over R two, R one over R two, तो एक आर वन आर वन से कैंसिल हो जाएगा और एक are to are to से कैंसिल हो जाएगा। तो ये रहा मेरे पास रिलेशन इलेक्ट्रिक फील्ड के दरमियान में जी।
तो मैंने इसको रीअरेंज करके E one E two is equal to R two over R one है, इसको इन्वर्ट किया और मैंने फिर इसको रीअरेंज कर लिया। तो यहाँ से हमें साफ नज़र आ रहा है कि आर वन का जो रेडियस है वो are to से ज़्यादा है। तो जब आपका आर वन का रेडियस are to से ज़्यादा है तो वो तो उस आ, उस कंडक्टर की जिसका रेडियस कम है उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा होगी। लेट से मैं इसकी एग्जांपल ले लेता हूँ कि R one is equal to है थ्री तीन टाइम ज़्यादा है are to के, are to के थ्री टाइम ज़्यादा है, तो आपके पास ये रेशो आएगी तीन के इक्वल, तो ई वन थ्री आएगा, ठीक है। तो R one R two one से कैंसिल हो जाएगा, थ्री रह जाएगा। तो E two is equal to three. तो ये हमने कब लिया, जब R one is much large is three time R two. तो जो रेडियस आपके पास जो कंडक्टर छोटा है उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड देखें ज़्यादा है ई टू की, जो कंडक्टर छोटा है आपके पास उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा है, जो कंडक्टर बड़ा है उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड कम है। तो ये पॉइंट था प्रूव करने का जो मैंने आपको पहले बताया कि जो हमारे पास कर्वेचर ज़्यादा होंगे, जो नोकीले पॉइंट्स हैं किसी सरफेस के, उसकी करना हमारे पास हमेशा इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा होती है। जिनके कर्वेचर ज़्यादा होंगे उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा होगी। जैसे कि अगर आपको मैं शो करूं, मेरे पास आ, कोई सरफेस है और वो सरफेस है लेट से ये ये इस तरह की सरफेस है ये, तो ये देखिए ये शार्प एजेस हैं, ये हमें कैलकुलेशन बता रही है शार्प एजेस पे इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा होगी क्योंकि इसका कर्वेचर ज़्यादा है। इन पॉइंट्स पे यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा नहीं होगी, इस पॉइंट पे जब आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड ज़्यादा होगी। अब एक और चीज़ ले लें हम कि एक और चीज़ देखने का, एक सेम रिजल्ट देखने का एक और तरीकाकार भी हमारे पास है, और वो ये है कि अगर आपके पास दरमियान में कैविटी हो, कैविटी ये है कि आपके पास बाहर तो कंडक्टर है, ये ये कंडक्टर है, ये कंडक्टर है सारा, ये कंडक्टर है, और दरमियान में जो खिला है कैविटी है, स्पेस है हमारे पास। जैसे होलो आपके पास बॉल होती है तो दरमियान में स्पेस होता है, बाकी एक रबड़ की आपके पास अगर वो रबड़ की बॉल है तो वो आपको ये रबड़ नजर आएगा, दरमियान में हॉलो होगा। अगर आपके पास कंडक्टर की बॉल है और वो दरमियान में हॉलो है, दरमियान में वो खाली है, तो दरमियान में स्पेस है, वही उसी की बात हो रही है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो हमेशा फिर भी ज़ीरो होगी इन साइड आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड, बेशक आपके पास बाहर इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करती हो, फिर भी हमारे पास इनसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो होगी। और जैसे मैंने बताया था कि वो इस तरह से रीअरेंज होंगे कि बेशक बाहर इलेक्ट्रिक फील्ड है तो चार्जेस अगर इसके ऊपर हैं तो वो इस तरह से रीअरेंज हो जाएंगे, अगर नहीं भी हैं तो चार्ज खुद को इस तरह से रीअरेंज कर लेंगे कि बाहर से जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इनसाइड ज़ीरो कर दें। तो बाहर इलेक्ट्रिक फील्ड हो ना हो, आपके पास इनसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा ज़ीरो आएगी।
इस केस में आपके पास फिर भी कंडक्टर इक्विपोटेंशियल सरफेस होगा। वो कैसे? कि इमेजिन करें आप कि अगर आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट करती हो इन पॉइंट्स के दरमियान में, ए से बी तक के पॉइंट्स के दरमियान में, तो आप कोई भी पाथ लें, आप यहाँ से, जैसे मैंने यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड आपने पोटेंशियल डिफरेंस कैलकुलेट करना है बी से ए तक का, तो मैंने एक पाथ ले लिया है यहाँ से यहाँ तक का, ठीक। तो वो बिल्कुल कॉर्नर्स पे है, यहाँ से अंदर से मैं जा रहा हूँ और ये इलेक्ट्रिक फील्ड का इंटीग्रल इवैल्यूएट कर रहा हूँ, तो ई डॉट डी एस, और आपको पता है इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर ज़ीरो है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड जब ज़ीरो है आपके पास तो ये टर्म ज़ीरो हो जाएगी, तो V B is equal to V A बन जाएगा। तो integral must be zero, so E must be zero everywhere. तो आपके पास अगर इसका कन्वर्स देखें वो ये कि अगर आपने प्रूव करना हो कैविटी के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी, तो अगर आप ए से बी तक जाते हैं तो आपको पता है कि ये कंडक्टर इक्विपोटेंशियल है, ये कंडक्टर इक्विपोटेंशियल, तो दोनों पॉइंट्स पे आपको पोटेंशियल तो सेम मिलेगा, तो आपको पॉइंट यहाँ पे पोटेंशियल सेम मिलेगा, तो ये आपके पास प्रोडक्ट ये डिफरेंस जीरो होगा। तो ये इंटीग्रल जीरो होने का मतलब ये है कि आपके पास पाथ तो जीरो नहीं है, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है। तो इसका प्रूफ मैंने शो किया आपको कि कंडक्टर चूँकि इक्विपोटेंशियल होता है, तो आप ये अगर ये पाथ ले लें तो आप देखें कि ये इंटीग्रल क्या आएगा, तो इक्विपोटेंशियल कंडक्टर इक्विपोटेंशियल होने की वजह से जो कंडक्टर का इसका पोटेंशियल है, इस पोटेंशियल है, ये पोटेंशियल है, वो सारे पूरे कंडक्टर का पोटेंशियल होगा, तो वो ज़ीरो मिलेगा आपको। तो इंटीग्रल ज़ीरो होने का मतलब ये है कि पाथ तो ज़ीरो नहीं है, आप पाथ देखें ये ले रहे हैं, ये फाइनाइट पाथ है, पाथ ज़ीरो नहीं है, तो ये हमारे पास electric field inside the cavity is zero everywhere, ठीक है। तो हमारे पास सीसी एक और इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रॉपर्टी आ गई कि कंडक्टर के अंदर भी इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो होती है, और अगर आपके पास एक कैविटी को सराउंड किया हुआ है कंडक्टर ने कंप्लीटली, तो उसके अंदर भी इलेक्ट्रिक फील्ड ज़ीरो होगी। ये फैराडे केज का एक कौन सा है हमारे पास हुआ था, फैराडे केज के अंदर आप कोई ऑब्जेक्ट रख दें तो एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस से, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड से वो सेफ रहेगा। तो field free region inside cavity without charge, तो चार्ज अगर आपके पास नहीं है कैविटी के अंदर तो वो फील्ड फ्री रहेगी, उसके अंदर कोई इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं रहेगी। अगर आप अंदर उसके ऑब्जेक्ट रख दें तो वो बाहर से कोई भी इलेक्ट्रिक फील्ड हो, जितनी मर्जी आपके पास इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रॉन्ग हो बाहर, तो अंदर वाला जो ऑब्जेक्ट है वो बाहर वाली इलेक्ट्रिक फील्ड से के इन्फ्लुएंस से फ्री रहेगा। जिस तरह थंडरस्टॉर्म में अगर आप कार पे जा रहे हैं तो आप इसी तरह कार के अंदर सेफ रहते हैं कि वो बिल्कुल आपके पास जो कंडक्टिंग भी कंडक्टिंग जो आपके पास जो सरफेस बिहेव करती है कार, तो आप वो कंडक्टर उसके अंदर होते हैं, तो अगर आपके पास लाइटिंग भी होती है तो आप अंदर सेफ रहेंगे। प्रॉब्लम नंबर थर्टी, और ये हम जब कंडक्टर वाला जो पोर्शन है वो पढ़ लिया, तो अब हम इसको देखते हैं कि वो क्या है। तो जैसे मैंने बताया हुआ था, शो किया हुआ था, हमने ग्राफ से भी देखा कि इन साइड हमारे पास पोटेंशियल क्या है, के ई क्यू ओवर are है, Inside potential K E Q over R है और आउटसाइड हमारे पास K E Q over R small R होगा। तो ये आर डिस्टेंस है इसके सेंटर से, ठीक है। तो जब तक आप सरफेस के ऊपर हैं तो आपका पोटेंशियल सेम नजर आएगा, जैसे आप बाहर जाते हैं तो वो ड्रॉप होना शुरू हो जाएगा। अब अगर आपने इससे फाइंड करनी हो इलेक्ट्रिक फील्ड तो इससे आप इसका इसके डेरिवेटिव लें, तो इसका जब डेरिवेटिव लेंगे, देखें के ई कांस्टेंट है, क्यू भी कांस्टेंट है, कैपिटल आर भी कांस्टेंट है, क्योंकि ये हमारे पास स्फीयर का रेडियस है वो कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट का डेरिवेटिव आपको जीरो मिलेगा। तो inside electric field is zero, तो ये हमें स्टिल मिलेगा ई इनसाइड is zero, ठीक। अब बाहर की बात करें तो बाहर से आपने अगर इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करनी है बाहर, तो आप इसका, इसका डेरिवेटिव लोगे, तो इसका अगर आप डेरिवेटिव लें विद रिस्पेक्ट टू are, तो वन ओवर यहाँ पे के ई क्यू कांस्टेंट है तो डेरिवेटिव आएगा वन ओवर are का, और वन ओवर are का डेरिवेटिव होता है, ये बाहर माइनस है, वन ओवर are का डेरिवेटिव होता है वन ओवर are square, तो minus one over R square, तो डी इसका डेरिवेटिव होगा डी ओवर डी आर का minus one over R square, minus minus से कैंसिल हो जाएगा। तो बिल्कुल आपको वही पॉइंट चार्ज के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड मिल रही है आउटसाइड। कोरोना डिस्चार्ज है कि पहले आप एक चीज़ को देख लें कि हमारे पास जो स्पार्क्स होते हैं या हमारे पास ये आपको चिंगारियाँ वगैरह नज़र आती हैं, जो कब हाई आपके पास कहीं वोल्टेज हो तो आप देखते हो कि किस तरह से वायर से चिंगारियाँ वगैरह निकलती हैं, तो उसको आपको ये समझने में आसानी होगी कि जब आपके पास एक पॉइंट जो है हाईली चार्ज है, लेट से ये नेगेटिव, ये कोई स्फेयर है, ये कंडक्टिंग है हमारे पास और ये नेगेटिवली चार्ज है, ठीक है, तो इसकी एक कैपेसिटी होती है कि जितने में एक और चार्ज स्टोर कर सके, इससे आप ज़्यादा चार्ज दोगे तो ये फिर उसको होल्ड नहीं कर पाएगा, वो लीकेज होना शुरू हो जाएगा। तो अगर आपके पास इसको इनफली चार्ज कर दिया आपने तो इसमें मज़ीद इतनी कैपेसिटी नहीं है, तो ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन इसमें भर जा रहे हैं। आप पहले इलेक्ट्रॉन दिया आपने और चार्ज किया इसको, इसमें नेगेटिवली, इसमें और इलेक्ट्रॉन आ गए, फिर आपने इसको और चार्ज किया, इसमें और इलेक्ट्रॉन आ गए नेगेटिवली, तो इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, जंप कर देंगे हवा में, ठीक है। एक पॉइंट आता है कि इलेक्ट्रॉन हवा में जंप करता है, और वो पॉइंट क्या है कि जब इस सर, सर, इस, इसके गिर्द, कंडक्टर के गिर्द इलेक्ट्रिक फील्ड हो गई हो तीन मिलियन वोल्ट पर मीटर, जब इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाते हैं तीन मिलियन पर वोल्ट, तो आपके पास जो इलेक्ट्रॉन है हवा में जंप कर देंगे। तो यहाँ से जब इलेक्ट्रॉन ने हवा में जंप किया तो उसके पास काइनेटिक एनर्जी होगी, तो जब काइनेटिक एनर्जी होगी तो वो जो साथ रास्ते में जितने मालिक्यूल्स आएंगे, जैसे ये मालिक्यूल्स हैं, ऑक्सीजन का मालिक्यूल है क्योंकि एयर है दरमियान में, एयर में ऑक्सीजन मालिक्यूल है, नाइट्रोजन मालिक्यूल है, तो वो जब आएंगे तो ये इलेक्ट्रॉन के पास काइनेटिक एनर्जी थी, तो जैसे ये ऑक्सीजन मालिक्यूल है तो ये इसके जो, जैसे अगर मैं शो करूं, जैसे ये ऑक्सीजन मालिक्यूल है और उसके आउटर सरफेस में हमारे पास नजर आ रहा है ये नए इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन होगा इससे टकरा के इसको स्ट्रक कर देगा इस सरफेस में से। तो ये पोस्ट, ये आपके पास एक इलेक्ट्रॉन से दो इलेक्ट्रॉन हो गए। तो दूसरा इलेक्ट्रॉन कहाँ से है? ऑक्सीजन के या नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉन है जो कि इस इलेक्ट्रॉन ने स्ट्रक किया है, तो इसके ऊपर हमारे पास पॉजिटिवली चार्ज आ जाएगा। इधर से भी यही होगा, तो इधर से भी अगर इलेक्ट्रॉन ने जंप किया है तो वो भी इलेक्ट्रॉन एक स्ट्रक कर देगा यहाँ से, ठीक है। तो फिर ये चेन रिएक्शन आगे चलता रहेगा। क्या होगा कि एक और दरमियान में इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ये दो इलेक्ट्रॉन हो गए, तो दरमियान में और मॉलिक्यूल आए, तो उन मॉलिक्यूल ने एक एक इलेक्ट्रॉन और स्ट्रक कर दिया, तो आपके पास चार्ज हो गए इलेक्ट्रॉन्स। तो ये sort of chain reaction type की चीज़ स्टार्ट हो जाती है कि एक इलेक्ट्रॉन के पास इनफ काइनेटिक एनर्जी है, वो इलेक्ट्रॉन स्ट्रक कर देगा उनमें से जो रास्ते में मॉलिक्यूल आते हैं, फिर वो इलेक्ट्रॉन मिलके बाकी मॉलिक्यूल्स जो रास्ते में आएंगे ऑक्सीजन के उनमें से स्ट्रक कर देंगे इलेक्ट्रॉन को। तो तब तक होता रहेगा जब तक इलेक्ट्रॉन की एनर्जी ख़त्म नहीं हो जाती, काइनेटिक एनर्जी ख़त्म नहीं होती, कि जब तक वो इलेक्ट्रॉन निकाल सकता हुआ तो वो निकालेगा। जैसे एक पॉइंट आएगा कि उसकी एनर्जी ख़त्म हो जाएगी काइनेटिक एनर्जी, और वो उसकी काइनेटिक एनर्जी इतनी नहीं होगी कि वो मज़ीद इलेक्ट्रॉन स्ट्रक निकाल सके। तो फिर क्या होगा, जबकि ये जो आपके पास हैं मॉलिक्यूल्स वो पॉजिटिवली चार्ज हैं, तो ये दोबारा अपने शेल में जाएंगे इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, दोबारा इलेक्ट्रॉन शेल में जाएंगे। दोबारा इलेक्ट्रॉन जब शेल में जाएंगे तो वो एनर्जी रिलीज करते हैं in the form of light. तो वो लाइट जो शो करते हैं, जो एनर्जी रिलीज करते हैं, वो आपको लाइट की फॉर्म में नजर आती है, वो जो चिंगारी होती है, जो स्पार्क होता है, तो ये आपको नजर आ रहा है, ये कंटिन्यूस प्रोसेस देखें। तो अगर ये कंटिन्यूसली हो रहा हो एक लाइन की तरह, जैसे कि वो बाइक के स्पार्क प्लग के साथ होता है, तो उसमें भी आप देख रहे होते हैं कि वायर की तरह चीज़ बन जाती है कंटिन्यूसली, वो इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहे होते हैं, वो यही कर रहे होते हैं कि इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहे होते हैं और वो क्या करते हैं, रास्ते में आने वाली जो वो है एयर उसको आयोनाइज कर देते हैं, और फिर वो दोबारा जब अपने शेल में वापस आते हैं तो आपको वो लाइट नज़र आ रही होती है। तो एक साथ इसकी प्रेशर वेव भी होती है जो आपको स्पार्क की वो चिंगारी में नज़र आती है साउंड में। तो ये आपके पास है कोरोना डिस्चार्ज। तो कंटिन्यूस जो आपको नज़र आ रहा होता है, लिंक जो बाइक के केस में है, या फिर आपको ये नज़र आ रहा है कंटिन्यूस डिस्चार्ज नज़र आ रहा है, तो इसको कहते हैं हम कोरोना डिस्चार्ज। अब अगर आप बात करें मिलिकॉन ऑयल ड्रॉप की एक्सपेरिमेंट की, तो ये ऑपरेटर्स है कोई, ये ऑपरेटर्स है हमारे पास, ये दो हमारे पास ये प्लेट्स हैं, ठीक है, और इसके दरमियान में ऊपर वाली प्लेट पे एक होल है, और दो प्लेट्स को हम पोटेंशियल बैटरी लगाई हुई है, पोटेंशियल हमारे पास है, हम पोटेंशियल वेरी कर सकते हैं इस बैटरी से, और इस साइड से हम इसको, इस चैम्बर को टेलीस्कोप के थ्रू ऑब्जर्व कर सकते हैं विद स्केलिन आईपीस। तो स्टार्ट एक्सपेरिमेंट ऐसे होता है कि ऑयल ड्रॉपलेट्स हैं, ये ऑप्टिमाइज़र है, इसको कहते हैं ऑयल ड्रॉपलेट्स, हम इस पर स्प्रे करते हैं तो स्मॉल ऑयल ड्रॉप्स जो हैं इसमें आ, गिर जाते हैं हमारे पास ये होल के थ्रू इस चैम्बर में।
तो ऑयल ड्रॉपलेट्स लिक्विड को जिस तरह से रखा जाता है कि अगर वो जो इस नोज़ल से निकले ऑप्टिमाइज़र के तो उसके ऊपर आ जाए नेगेटिव चार्ज। तो जैसे हमारे पास यहाँ ड्रॉपलेट्स आएंगे उसके ऊपर होंगे नेगेटिव चार्ज, तो नेगेटिव चार्ज की जो पार्टिकल हैं वो इसमें आ जाएंगे। तो जब आपने पोटेंशियल कोई अप्लाई नहीं किया हुआ, यहाँ पे पोटेंशियल ज़ीरो है, तो आप देखेंगे कि वो ड्रॉपलेट का एक वो वज़न होगा, वेट होगा, और वो ग्रेविटी की वजह से नीचे गिरना शुरू हो जाएगा। तो ग्रेविटी की जो फोर्स है एम जी, वो नीचे की तरफ, और आपके पास जो ड्रैग फोर्स है, जैसे कि अगर आप कोई भी आप, आप बाइक या फिर कोई आप साइकिल में मूव करते हैं तो आपको एक ड्रैग फील होता है, रेजिस्टेंस फील होती है, तो वो आपकी ऑपोजिट टू the motion होती है। अगर आप फॉरवर्ड मूव करें तो आपको वो बैकवर्ड पुश करेगी, और आप बैकवर्ड बैकवर्ड मूव हो रहे हैं खुद से तो आपको वो फॉरवर्ड पुश करेगी। तो वो तो मोशन के ऑपोजिट ड्रैग फोर्स है। <clears throat> तो जब आपने कोई फोर्स ने कोई इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई नहीं की हुई तो वेलोसिटी नीचे की तरफ होगी पार्टिकल की, तो ड्रैग ऊपर की तरफ, तो पार्टिकल नीचे गिरना शुरू हो जाएगा। अब अगर आप क्या करते हैं कि वोल्टेज अप्लाई करते हैं, तो वोल्टेज अप्लाई होने की वजह से आपकी ऊपर वाली जो प्लेट है वो है पॉजिटिव, तो इलेक्ट्रिक फील्ड होगी पॉजिटिव टू नेगेटिव, तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड होगी इस तरह से, ये इलेक्ट्रिक फील्ड होगी ऊपर से। तो नेगेटिव चार्ज है तो ये क्या होगा, पॉजिटिव प्लेट की तरफ मूव होगा। तो नेगेटिव चार्ज है, ये पॉजिटिव प्लेट की तरफ मूव होगा। तो अब इसके ऊपर जो फोर्सेज एक्ट करेंगी वो ये हैं जो मैंने यहाँ पे शो की हुई है। एक फोर्स है इलेक्ट्रिक फोर्स ऊपर की तरफ, वजन की वजह से नीचे की तरफ है फोर्स ग्रेविटी, और ड्रैग फोर्स क्योंकि ऊपर की तरफ मूव हो रहा है तो मैंने बताया आपको ये ड्रैग फोर्स जो है ऑपोजिट टू the motion होगी, तो ये नीचे की तरफ होगी। अगर आप इन दोनों को बैलेंस कर लेते हैं और यहाँ पे आप ऑब्जर्व करें कि दोनों को बैलेंस कर लें कि मूवमेंट ना हो, ड्रैग ना हो, हमारे पास वेलोसिटी ना हो, तो आप देखेंगे दोनों फोर्सेस एम जी और क्यू ई बराबर होंगे। तो M G is equal to Q E, ठीक है। तो इसमें जो चीज़ फाइंड करनी होती है हमने क्यू फाइंड करना होता है। एम हमें पता है, एम हमें नहीं पता, वो फाइंड करना होता है, वो भी देखना होता है, वो कैलकुलेशन ट्रिकी है। जी हमें पता है, इलेक्ट्रिक फील्ड हम पोटेंशियल से फाइंड कर सकते हैं क्योंकि हमें डिस्टेंस पता है दो प्लेट्स के दरमियान में। एम एक पूरी कैलकुलेशन हमारी एम को देखने के लिए होती है कि आप किस तरह स्टोक्स लॉ को यूज़ करते हुए एम फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे एम फाइंड किया जाता है, एम जब फाइंड कर लेते हैं तो फिर आपके पास क्यू हो जाता है। तो मिलिकन ने ये शो किया था कि आप कोई भी ड्रॉपलेट लें, उसके ऊपर चार्ज अगर फाइंड करें तो एक वो is equal to होगा फंडामेंटल यूनिट के मल्टीपल के।
कि अगर आप चार्ज लें इसके ऊपर तो वो हो सकता है ये एन हो सकता है उसका माइनस वन तो माइनस ई हो सकता है ड्रॉपलेट पे चार्ज, या उसका हो सकता है माइनस टू ई हो सकता है, माइनस थ्री हो सकता है, माइनस फोर हो सकता है। और वो ई वैल्यू है हमारे पास ये ये भी मिलिकन ने शो की थी one point six zero two multiply ten to minus nineteen coulomb. लेकिन जो चीज़ नहीं हो सकती वो ये नहीं हो सकता कि माइनस माइनस ई ओवर टू हो, ये नहीं हो सकता। माइनस टू पॉइंट सेवन ई हो, ये नहीं हो सकता। तो इंटीजर होंगे, जो भी होगा इंटीजर होगा, पॉजिटिव है नेगेटिव है वो इंटीजर होगा। लेकिन नेगे ये फ्रिक्शन में वैल्यू नहीं हो सकती, two point seven zero point five ये नहीं हो सकता। आधा इलेक्ट्रॉन, पौना इलेक्ट्रॉन, पौने तीन इलेक्ट्रॉन, इस तरह की कोई चीज़ नहीं होती। तो आपके पास जो होंगे यहाँ पे इंटीजर मल्टीपल होंगे। तो ये चार्ज क्वांटाइजेशन शो की थी मिलिकन्स ने। एक और एप्लीकेशन है आपके पास, जो पहली एप्लीकेशन है हमारे पास इलेक्ट्रोस्टैटिक की, पहली एप्लीकेशन हम डिस्कस कर लेंगे वैन डी ग्राफ जनरेटर। तो ये हमारे पास न्यूक्लियर जो है एक्सपेरिमेंट्स हैं उसमें ये न्यूक्लियर फिजिकल रिसर्च है उसमें यूज़ होता है ये। तो ये है इस तरह से कि हमारे पास ये डोम है जो मेटल डोम है, ठीक है, मेटेलिक है, ये हमारे पास सिल्वर है या फिर ये कॉपर है, जो भी है मेटल है। तो हमने इसको करना है चार्ज। तो चार्ज करने का तरीका इस तरह से होता है। तो एक पॉइंट हमने दिया हुआ है, ये है पोटेंशियल, हाई पोटेंशियल पे है, और ये हमारे पास है इलेक्ट्रिक नीडल्स को हम है कह लें इसे। तो यहाँ पे हाई पोटेंशियल पे है, और ये पॉइंट है हमारे पास ग्राउंडेड है, लो पोटेंशियल पे है ये वाला। तो और दरमियान में हमारे पास है एक ये बेल्ट है, ठीक है, हमारे पास वूल बेल्ट है या बेल्ट कह लें आपके पास जो कैरी कर सकती है चार्जेस। तो यहाँ से आपके पास चार्जेस मूव होना शुरू होंगे अगर हाँ लो वोल्टेज की तरफ, ये हाई वोल्टेज से चार्ज मूव होना शुरू करेंगे अगर लो वोल्टेज की तरफ पॉजिटिव चार्ज, तो रास्ते में बेल्ट आ जाएगी, बेल्ट ये चार्जेस कैरी कर लेगी, तो बेल्ट पे चार्ज आएंगे और बेल्ट ये मूव कर रही है तो बेल्ट क्या करेगी, ऊपर ये चार्जेस ले आएगी और ये जो कॉम है ये वाले चार्जेस रिसीव कर लेगी। तो ये जितने चार्जेस यहाँ से नीचे आते जाएंगे बेल्ट पे, वो मूवमेंट की वजह से ऊपर शिफ्ट होते जाएंगे। तो यहाँ जाके इनको इन बेल्ट ने चार्जेस यहाँ से दे दिया, तो फिर दोबारा वापस यहाँ से बेल्ट खाली होके वापस आएगी, तो फिर दोबारा यहाँ से चार्ज होगी, चार्ज होके दोबारा वापस इनको चार्ज देगी, फिर वापस, फिर दोबारा यहाँ चार्ज देगी, फिर वापस। तो इनको हम चार्ज करते चले जाते हैं। तो ये डोम हम इस तरह से इलेक्ट्रिकली चार्ज कर सकते हैं।
इसको physics डेमोन्स्ट्रेशन में, इलेक्ट्रोस्टैटिक के कोर्सेज में हमारे पास यूज़ होते हैं कि अगर आप लेट से इसको यहाँ से आप कोरोना डिस्चार्ज दिखा सकते हैं, ठीक है, आप स्पार्क्स दिखा सकते हैं, और आप इससे अगर आप इस डिमॉन्स्ट्रेशन करें कि physics डिमॉन्स्ट्रेशन में एक और चीज़ भी देख सकते हैं आप इसको इलेक्ट्रोस्टैटिक की एप्लीकेशन में, वो ये है कि अगर आप इसको इसके ऊपर हाथ रखें, ठीक है, तो और इंसुलेटिंग सरफेस पे आप खड़े हों तो आपकी बॉडी पूरी चार्ज हो जाएगी, और जब बॉडी आपकी चार्ज हो जाएगी तो आपके बाल भी चार्ज हो जाएंगे। अगर इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है तो आप बालों के दरमियान में पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो वो जो कि आपको पता है आपको कि वो लाइट होते हैं, लाइट वेट होते हैं आपके पास, तो वो जब एक बाल के दरमियान में और दूसरे बाल के दरमियान में सेम चार्ज है तो उनके दरमियान में रिपल्सिव फोर्स होगी। तो अपने रिपल्सिव फोर्स को मिनिमाइज़ करने के लिए या आपके बाल जो देखेंगे आपके पास ये इस तरह से स्ट्रेच हो जाएंगे, खड़े हो जाएंगे यहाँ पे बाल। क्योंकि हम एप्लीकेशन डिस्कस कर रहे हैं तो इसमें एक और एप्लीकेशन है प्रिंटिंग की, और इसमें पूरी प्रिंटिंग में जो एक एप्लीकेशन कैसे वजूद में आती है इस केस में कि हमारे पास करेक्ट यूज़ ऑफ एक फ़ोटो कंडक्टर है। फोटो कंडक्टर को हम सही से यूज़ करते हैं तो उससे हमारे पास प्रिंटिंग करने के हम काबिल होते हैं। तो फोटो कंडक्टर कहते हैं कि एक ऐसा मटेरियल है जो अगर हमारे पास वो रोशनी की मौजूदगी में तो वो कंडक्टिंग बिहेव करता है, लेकिन अगर रोशनी ना हो अंधेरे में वो कंडक्टर नहीं होता। तो ये वो मटेरियल है इसमें जिसमें हम यूज़ करेंगे और हम प्रिंटिंग करने के काबिल होंगे। तो इसमें एक ड्रम है, ठीक है, और ड्रम के ऊपर एक कोट किया गया सेलेनियम, सेलेनियम फोटो कंडक्टिंग है, फोटो कंडक्टर है। तो सेलेनियम को हमने ये इसके ऊपर कोट किया हुआ है, सेलेनियम को हमने इसके ऊपर कोट किया। और सेलेनियम की प्रॉपर्टी क्या है कि वो रोशनी में तो कंडक्टिंग होता है लेकिन अंधेरे में वो कंडक्टिंग नहीं है। तो अब ये करेंगे कि इसके ऊपर ना आ, हम स्प्रेड कर देते हैं पॉजिटिव चार्ज, ठीक है, सेलेनियम कंडक्टर को हम देते हैं पॉजिटिव चार्ज, तो इसके ऊपर वो चार्ज मौजूद रहेगा, क्योंकि अगर अंधेरे में है तो इसके ऊपर चार्ज मौजूद रहेगा, जहाँ पे पड़ा हो वहीं रहेगा। तो जो हमने हमने जैसे कागज़ है, ये ये वाला कागज़ हमने इसको करना है, इस प्रिंट करना है, हमारे पास कॉपी है, तो इसको फोकस करते हैं इसके ऊपर, ड्रम के ऊपर, और इसको शाइन करते हैं लाइट इसके ऊपर। तो वो वो एरियाज जिनके ऊपर इंक है वो इस ड्रम के ऊपर डार्क ही रहते हैं, लेकिन वो एरियाज जिन पे इंक नहीं है तो वो यहाँ पे इस पे रोशनी आ जाती है। तो वो एरियाज जहाँ पे हमारे पास इंक नहीं है वो एक्सपोज हो जाएंगे टू लाइट, और जो वो एरियाज जिन पे हमारे पास यहाँ पे इंक है तो वो हमारे पास डार्क ही रहेंगे। तो जो एरिया डार्क रह गए इसमें उनमें चार्ज रहेगा, जैसे कि ये है, और बाकी जो है कंडक्टिंग मटेरियल्स जो बाकी जहाँ पे लाइट आ गई है वो कंडक्टिंग मटेरियल बिहेव करेगा और चार्ज ट्रांसफर हो जाएगा ड्रम के, ड्रम में, क्योंकि ड्रम के जो अंदर जो हमने लेट से कह लें कि आपने लो पोटेंशियल दिया हुआ है, तो यहाँ पे हमने लो पोटेंशियल दिया हुआ है, तो लो पोटेंशियल की वजह से आपके पास जो यहाँ पे चार्जेस थे जैसे वो कंडक्टिव भी हुआ तो वो फ्लो कर गए नीचे की तरफ। लेकिन वो एरिया जहाँ पे हमारे पास लाइट नहीं पड़ी थी जो कि ये है, वो उस पर चार्ज रहेगा। तो अब हम ये करते हैं कि एक नेगेटिवली चार्ज पाउडर है जिसे टोनर कहते हैं, ब्लैक या किसी भी कलर का है, नेगेटिवली चार्ज टोनर है, हम इसके ऊपर स्प्रे कर देते हैं। तो वो नेगेटिव चार्ज है तो वो सारे जो उन पॉइंट्स पे स्टिक हो जाएगा जो पॉजिटिवली चार्जेड है। तो ये हमारे पास जहाँ जहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है उन पे वो टोनर स्टिक होगा, बाकियों पे भी स्प्रे होगा लेकिन वो गिर जाएगा क्योंकि वहाँ पे वो नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज नहीं है। तो यहाँ पे नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज से अट्रैक्शन होगी तो ये जा जाके जाके स्टिक हो जाएगा। तो अब अगर आप इस रूलर को किसी पेपर पे रोल कर दें तो आप देखेंगे कि उसके ऊपर प्रिंट हो जाता है। और रोलर का रोलर क्या करता है उसको थोड़ा सा हीट अप भी कर देता है तो वो फिर जो प्रिंट जो है वो परमानेंट हो जाता है। तो इस तरह से आप प्रिंटिंग कर सकते हैं with the help of electrostatics. तो ये हमारा चैप्टर का यहाँ पे इख्तिताम हुआ। तो चैप्टर की समरी कुछ इस तरह से हमने स्टार्ट किया था Electric Potential से, फिर Electric Potential एनर्जी से, और उसके बाद हमने देखा कि इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल का आपस में क्या रिलेशन है। अगर आपको पोटेंशियल दे दिया जाए तो आप इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे फाइंड कर सकते हैं। और फिर हमने कंडक्टर पे डिस्कशन की, ये पोटेंशियल अगर आपके पास कंडक्टर के केस में क्या होगा, तो हमने फाइंड किया था कि conducting surface is an equipotential surface. और फिर हमने लास्ट में देखा कि अगर आपके पास कंटिन्यूस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन हो तो उस केस में आप पोटेंशियल कैसे फाइंड कर सकते हैं। तो अब हमने इसकी कुछ एप्लीकेशन देखी और ये हमारा चैप्टर यहाँ पे ख़त्म हो गया। नेक्स्ट चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे कैपेसिटर।